नमस्कार दोस्तों, AD CIVIL SERVICES CLASSES में आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग अपने इस वीडियो में फिजिक्स के इंपॉर्टेंट mcq का डिस्कशन करेंगे। और फ्रेंड्स, यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें मैं उन सारे क्वेश्चन का आप लोग को रिवीजन कराऊंगा जो किसी न किसी एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, ये आपके किसी भी एग्जाम में आप जो जिस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो उसके लिए ये जो वीडियो है काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन है कि मूल भौतिक राशि है। मूल भौतिक राशि जो है टोटल सेवन है और ये कौन कौन सी है? लंबाई, द्रव्यमान, समय, ताप, विद्युत धारा, ज्योति तीव्रता तथा पदार्थ का परिमाण। सेकंड क्वेश्चन है भौतिक राशि और उसके एसआई मात्रक। ये आमतौर पे जो है क्वेश्चन जो है मैच द फॉलोइंग में पूछ देता है। तो तापमान का जो एसआई मात्रक क्या है? केल्विन है। इसी तरह से विद्युत धारा एम्पियर, ज्योति तीव्रता कैंडेला, पदार्थ का परिमाण ये मोल। जो भी इंपॉर्टेंट है उन्हीं का मैंने यहाँ पर डिस्कशन किया है। ठीक है, इसके बाद है तीसरा भौतिक राशि और एसआई मात्रक। ठीक है, इसमें भी देख लीजिए इंपॉर्टेंट जो भी है। शक्ति इसका वाट होता है, बल न्यूटन, कार्य जूल, आवृत्ति हर्ट्ज, प्रतिरोधकता ओम मीटर, दाब पास्कल। ठीक है, और जहाँ कहीं भी इंग्लिश की जरूरत होगी मैं बता दूंगा, जैसे कि आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी की बात हो रही है। ठीक है, तो इस तरह से जहाँ कहीं भी लगेगा टफ क्वेश्चन वर्ड तो वहाँ पर मैं इंग्लिश उसका बोल दूंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रकाश वर्ष इकाई है। प्रकाश वर्ष जो है ये दूरी की इकाई है। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं यहाँ पर वर्ष देखकर, और ऑप्शन में पहला ऑप्शन समय ही रहता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये दूरी की है। और एक प्रकाश वर्ष जो है वो 9.46 इंटू दस के पावर पंद्रह मीटर के इक्वल होता है। ठीक है, तो यह भी जो है याद रखिएगा कि ये एक प्रकाश वर्ष में कितने मीटर होते हैं। इसके बाद बताया गया है कि प्रकाश वर्ष होता क्या है। तो प्रकाश वर्ष जो है बेसिकली प्रकाश के द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहते हैं, लाइट ईयर कहते हैं। इसी प्रकार पार्सेक भी दूरी की मात्रक है। पार्सेक भी आपको याद रखना है कि यह भी जो है दूरी की ही मात्रक है। और एक पार्सेक जो है 3.262 प्रकाश वर्ष के बराबर होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक नैनोमीटर होता है, एक नैनोमीटर है दस के पावर माइनस नाइन मीटर होता है। और लेकिन अगर इसको सेंटीमीटर में बदल दीजिएगा यानी कि इसको 100 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो ये है दस के पावर माइनस सेवन सेंटीमीटर हो जाएगा। तो ऑप्शन में आपको ध्यान रखना पड़ेगा कि ऑप्शन में वहाँ पर मीटर दिया हुआ है या सेंटीमीटर दिया हुआ है। नेक्स्ट, अंगस्ट्रॉम इकाई है, ये किसकी इकाई है? तो ये तरंग दैर्ध्य की इकाई है यानी कि वेवलेंथ की इकाई है।
नोट में देख लीजिए कि तरंग दैर्ध्य का मापन जो है एंगस्ट्रॉम में किया जाता है और एक एंगस्ट्रॉम जो है दस के पावर माइनस टेन मीटर होता है। नेक्स्ट है कि एक माइक माइक्रोन बराबर होता है, तो एक माइक्रोन जो है दस के पावर माइनस सिक्स मीटर के बराबर होता है। और यहाँ पर अगर सेंटीमीटर आपसे पूछ दे तो वही आपको हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है, यानी कि दस के पावर माइनस फोर सेंटीमीटर हो जाएगा। अगर मिलीमीटर में ऑप्शन रहे तो दस के पावर माइनस थ्री हो जाएगा। दाब की इकाई क्या है? तो दाब की इकाई जो है न्यूटन पर वर्ग मीटर है और इसी न्यूटन पर वर्ग मीटर को पास्कल भी कहा जाता है। तो दाब की इकाई जो है ऑप्शन के अनुसार आप देख लीजिएगा न्यूटन पर वर्ग मीटर भी होता है और इसी को पास्कल भी कहा जाता है। लंबाई की न्यूनतम इकाई क्या है? तो ये लंबाई की जो न्यूनतम इकाई है फर्मी मीटर है और एक फर्मी मीटर जो है कितने के बराबर होता है? दस के पावर माइनस पंद्रह मीटर के बराबर होता है। नेक्स्ट है सूची एक को दो से मिलाना है। क्यूसेक, क्यूसेक जो है आ, किसको बोला जाता है? तो जो प्रवाह की जो दर होती है, आपने देखा होगा कि जब बाढ़ आता है तो बोला जाता है कितने क्यूसेक पानी को छोड़ा गया है, यानी कि प्रवाह की दर को जो है क्यूसेक से मापा जाता है। इसी तरह से बाइट जो है किसका है? कंप्यूटर का है। रिक्टर जो है भूकंप की तीव्रता, बार जो है दाब का है। इसके बाद है कि डॉब्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है। तो डॉब्सन जो है ओजोन परत की जो मोटाई होती है उसके नापने के लिए किया जाता है डॉब्सन का प्रयोग। इसके बाद है कि महासागर में डूबी हुई वस्तुओं की स्थिति जानने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो ये सोनार का किया जाता है। सोनार जो है ऐसे लिखा जाता है, इसका पूरा जो फुल फॉर्म होता है सोनार का, एक मिनट, तो सोनार का जो पूरा फुल फॉर्म होता है साउंड नेविगेशन एंड रेंजिंग, ये फुल फॉर्म भी किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है उपकरण और उसका प्रयोग दिया हुआ है। एनीमोमीटर ये वायु वायु वेग की माप मापी होती है, ठीक है। एंटीनोमीटर ये सौर विकिरण का मापक है ये। ऑडियोमीटर ध्वनि तीव्रता मापी यंत्र है ये। बैरोमीटर वायुमंडलीय दाब मापी यंत्र है ये। कार्डियोग्राफ हृदय गति को रिकॉर्ड करने वाला उपकरण है। फैदोमीटर सागर की गहराई मापने की युक्ति है ये। हाइग्रोमीटर वायुमंडल की सापेक्षिक आर्द्रता का मापन करने वाला यंत्र है ये। लैक्टोमीटर दूध की गुणवत्ता का पता लगाना। मैनोमीटर द्रव या गैसों के दाब का मापन है ये। पायरोमीटर ये उच्च तापमान के मापन में प्रयुक्त होता है। पायर हेलियोमीटर ये होता है सौर विकिरण का मापन करने वाला। और स्पिग्नोमैनोमीटर ये होता है रक्त दाब मापने का यंत्र होता है। फ्रेंड्स ये किसी ना किसी एग्जाम में पूछा गया है तो ये आपको पूरा जो है आपको याद करना पड़ेगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है कि एक व्यक्ति एक संवेदनशील तराजू पर खड़ा है, यदि वो गहरी सांस अंदर लेता है तो तराजू की जो रीडिंग है उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो जो तराजू की रीडिंग है वो क्या होगी, बढ़ जाएगी। इसका मेन कारण क्या है? इसका मेन कारण ये है कि अगर एक लीटर वायु जो है आप अंदर खींचते हैं तो उसका वजन जो है टोटल 1.225 ग्राम बढ़ जाता है। यही कारण है उसकी रीडिंग जो है बढ़ जाएगी, क्योंकि वहाँ पर जो है आ, उसका भार जो है, वजन जो है one point two two five gram जो है बढ़ जाता है। इसके बाद है वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है। ये जो है वॉशिंग मशीन किस पे आधारित होता है, ये अपकेंद्रण पे होता है। अपकेंद्रण को इंग्लिश इंग्लिश में सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहा जाता है। इसके बाद है सदिश राशि किसे कहते हैं, ठीक है। तो सदिश राशि जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा और परिमाण दोनों की आवश्यकता होती है उसी को जो है सदिश राशि कहा जाता है, ठीक है। इसके बाद एग्जाम्पल में देख लीजिए, जैसे कि बल है, वेग है, विस्थापन है, त्वरण है, संवेग है और आवेग है। ऑप्शन आपको जो है चार ऑप्शन दिए रहेंगे, पूछेगा कि निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है और कौन सी सदिश राशि नहीं है। तो ये अगर महत्वपूर्ण आप याद रखिएगा तो आप वहाँ से क्वेश्चन जो है इजीली सॉल्व कर लीजिएगा। इसके बाद है कि एक ट्रेन जैसे ही चलना प्रारंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है स्थिरता का जड़त्व। जो न्यूटन का फर्स्ट नियम है वो बोलता है कि कोई भी वस्तु जिस अवस्था में है वो उसी अवस्था को बनाए रखना चाहती है जब तक कि उस पर कोई बाहरी फोर्स काम ना करे। तो ये स्थिरता के जड़त्व के सिद्धांत के अनुसार ऐसा होता है। इसके बाद है कि दो समान द्रव्यमान की वस्तुओं की गतिज ऊर्जाओं का अनुपात जो है फोर अनुपात नाइन जो है दिया हुआ है, तो उनके वेगों का अनुपात पूछ रहा है कितना होगा, तो ये दो अनुपात तीन होगा। ये कैलकुलेशन के द्वारा आप निकाल सकते हैं। गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक एनर्जी, इसका फॉर्मूला होता है हाफ एम वी स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे मास जो है एम मास को सूचित कर रहा है और भी जो है वेग को आपको सूचित कर रहा है। तो यहाँ से ये फॉर्मूला निकाल लीजिएगा, तो ये पूरा कैलकुलेशन कीजिएगा तो ये इतना आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद है कि किसने न्यूटन से पूर्व ही पहले बता दिया था कि सभी वस्तुएं पृथ्वी की ओर गुरुत्वाकर्षित होती है, तो ये ब्रह्मगुप्त जो भारत के ही थे, इन्होंने ही बता दिया था पहले कि सभी वस्तुएं जो है पृथ्वी की ओर जो है गुरुत्वाकर्षित होती है। इसके बाद है कि अंतरिक्ष यात्री निर्वात में सीधे खड़े नहीं रह सकते, इसका मेन कारण क्या है? क्योंकि वहाँ पर कोई गुरुत्व ही नहीं होता, ये इसका मेन रीजन यही है। इसके बाद नेक्स्ट है कि जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है तो उसका भार होता है, ठीक है, उसका भार पूछ रहा है क्या होता है, तो उसका भार जो है अपरिवर्तित रहता है जब कोई वस्तु ऊपर से गिराई जाती है। देखिए ये ऑप्शन पे डिपेंड करेगा कि वहाँ पर किस तरह का सिचुएशन दिया हुआ है, ये पूरा कंसेप्ट समझना पड़ेगा। देखिए आदर्श परिस्थिति में यानी कि आइडियल कंडीशन में जब वायु प्रतिरोध को नगण्य अगर मान लेते हैं, मान लेते हैं कि वायु जो है वहाँ पर बह नहीं रही है, तो वैसे कंडीशन में क्या होगा, कोई भी वस्तु चाहे कितनी भी भारी हो कितनी भी हल्की हो, अगर गिराइएगा तो वो दोनों जो है एक ही साथ गिरेगा। इसका मेन कारण है कि किसी वस्तु को ऊपर से गिराने पर उसके भार में कोई परिवर्तन नहीं होता, क्योंकि उसका द्रव्यमान और उस पर लगने वाला गुरुत्वीय त्वरण अपरिवर्तित रहता है, ठीक है, इसका मेन कारण यही है।
हवा में लोहे और लकड़ी की समान भार की गेंद को समान ऊंचाई से गिराने पर क्या होगा? तो लकड़ी की गेंद जो है बा, बाद में गिरेगी, यानी कि पहले जो है लोहे की लकड़ी जो है सॉरी लो, लोहे की जो गेंद है वो पहले गिरेगी और लकड़ी की गेंद जो है वो बाद में गिरेगी। इसका मेन कारण यह है कि हवा को जो है उपस्थिति वहाँ पर रहेगी, ठीक है, और अनुपस्थिति रहेगी तब तो दोनों साथ में ही गिरेगा, लेकिन हवा जो है अगर वहाँ पे उपस्थित रहेगा यानी कि विंड अगर बहती रहेगी तब आमतौर पे आप समान तौर पे प्रयोग करके देख सकते हैं कि जो लोहे की जो गेंद है वो जो है पहले गिरेगी और लकड़ी वाली बाद में गिरेगी, ठीक है। ये पूरा कंसेप्ट मैंने यहाँ पर लिख दिया। इसी के बाद है कि किसी पिंड का भार ये क्या होता है, तो ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। यहाँ पर नोट में लिखा हुआ है कि गुरुत्वीय त्वरण का मान भूमध्य रेखा पर सबसे कम और ध्रुवों पर सबसे अधिक होने के कारण पिंड का भार जो है भूमध्य रेखा पर न्यूनतम और ध्रुवों पर सर्वाधिक होता है। इसके बाद है कि एक वस्तु का पृथ्वी पर द्रव्यमान 100 किलोग्राम है, यानी कि किग्रा है। गुरुत्व जनित त्वरण जो है जी जो है दस मीटर पर सेकेंड स्क्वायर दिया हुआ है। अगर चंद्रमा का गुरुत्व जनित त्वरण जो है ये दिया हुआ है कि उसका जो है बाई सिक्स है गुरुत्वीय त्वरण, तो चंद्रमा पर वस्तु का द्रव्यमान कितना होगा? देखिए द्रव्यमान की बात बोल रहा है तो द्रव्यमान जो है किसी भी परिस्थिति में, चाहे वो पृथ्वी की बात हो या फिर चंद्रमा की बात हो, वहाँ पर सेम ही रहेगा, ठीक है। जो मेन जो परिवर्तन होता है वो आपका भार में होता है। यहाँ पर नोट में भी लिखा हुआ है कि किसी वस्तु के द्रव्यमान पर गुरुत्वीय त्वरण में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ठीक है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, वह स्थिर रहता है। गुरुत्वीय त्वरण में परिवर्तन से वस्तु के भार में परिवर्तन होता है। तो ये कंसेप्ट याद रखिएगा। आमतौर पे जो क्वेश्चन आता है तो हम लोग तुरंत ऑप्शन टिक कर देते हैं कि वन बाई सिक्स होगा, लेकिन वन बाई सिक्स जो है परिवर्तन जो होता है वो किसमें आता है, तो वो उसके जो है भार में आता है, ठीक है। द्रव्यमान में कोई परिवर्तन नहीं होता है, ये कंसेप्ट जो है महत्वपूर्ण है। इसके बाद सूची वन को सूची टू से मिलाना है। रेडियम, रेडियम की खोज किसने किया था? मैडम क्यूरी ने किया था। पेनिसिलिन का खोज किसने किया था? तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने किया था। एक्सरे की खोज किसने किया था? तो डब्ल्यू के रोएंटजेन ने किया था। और चेचक की खोज एडवर्ड जेनर किया, जेनर ने किया था। ये सारे इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है कि यदि पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल अचानक लुप्त हो जाता है तो निम्न में से कौन सा परिणाम जो है सही होगा? एक जो है मान के चलिए कि काल्पनिक एक कंडीशन को जो है तैयार किया गया है और मान लिया गया है कि गुरुत्वाकर्षण बल अचानक जो है लुप्त हो जाए तब उस स्थिति में क्या होगा, तो उस स्थिति में वस्तु का भार जो है शून्य हो जाएगा, परंतु द्रव्यमान जो है वही रहेगा। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि भार पे जो है प्रभाव पड़ेगा, द्रव्यमान पे कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। तो भार जो है गुरुत्वाकर्षण जब लुप्त हो जाएगा तो भार जो है शून्य हो जाएगा, लेकिन द्रव्यमान जो है सेम ही रहेगा। इसके बाद है कि अपने कक्ष में एक उपग्रह पृथ्वी के चक्कर लगाता रहता है, वह ऐसा निम्न में से किस कारण से करता है? तो ये जो है केंद्राभिमुखी बल जो है सेंट्रीपिटल फोर्स जो है उसके कारण से करता है, ठीक है।
इसके बाद है कि किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक महसूस होगा? तो जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर की ओर जाएगी तो उसका भार जो है अधिक महसूस होगा, नीचे की ओर आएगी तो उसका भार जो है कम महसूस होगा। लोलक की कालावधि यानी कि टाइम पीरियड किस पे निर्भर करती है? तो ये लंबाई के ऊपर निर्भर करती है और सर, सरल लोलक का जो आवर्तकाल यानी कि टी जो है वो उसका फॉर्मूला जो है two pi root under L by G है। तो एल आप देख सकते हैं यहाँ पर लेंथ जो है ये ज़्यादा होगा तो इसका जो है आवर्तकाल भी टाइम पीरियड भी ज़्यादा हो जाएगा। इसके बाद है कि गर्मियों में लोलक की लंबाई बढ़ने के कारण से उसका आवर्तकाल भी बढ़ जाता है। ये क्वेश्चन पूछा हुआ है कि जो लोलक का जो आवर्तकाल है वो कब बढ़ता है, किस सीजन में, गर्मी में बढ़ता है या फिर ठंडे के समय में बढ़ता है? तो गर्मी के समय में बढ़ता है, ठीक है। इसके बाद है कि पृथ्वी का पलायन वेग कितना है, तो पलायन वेग इसका है ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकेंड है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, देखिए यहाँ पर किलोमीटर लिखा हुआ है, बच्चे अक्सर गलत कर देंगे कि यहाँ पर जो है आवर लिखा रहेगा, लेकिन यहाँ पर सेकंड लिखा हुआ है। तो एक चीज़ को, इस चीज़ को जो है आप दिमाग में बैठा लीजिए कि ग्यारह पॉइंट टू किलोमीटर पर सेकंड है। पलायन वेग क्या होता है? तो पलायन वेग वह न्यूनतम वेग होता है जिससे किसी पिंड को ऊपर की ओर फेंके जाने पर वह पृथ्वी के गुरुत्वीय क्षेत्र को पार कर जाता है तथा पृथ्वी पर वापस नहीं आ पाता है, वो यानी कि फिर वो ऊपर की ओर जाएगा, लौट कर नहीं आ पाएगा। इसके बाद है कि एक लड़की झूले पर बैठी स्थिति में झूला झूल रही है, उस लड़की के खड़े हो जाने पर प्रदोल आवर्तकाल जो है वो क्या होगा? तो आवर्तकाल जो है कम हो जाएगा। कैसे कम हो जाएगा? उस लड़की के खड़े हो जाने पर लोलक की प्रभावी लंबाई जो है कम हो जाएगी और फलस्वरूप उसका जो प्रदोल आवर्तकाल जो है वो कम हो जाएगा। जैसे कि फार्मूला से आप देख सकते हैं, अगर एल जो है कम होगा तो लाजमी है कि उसका जो है आवर्तकाल भी कम हो जाएगा। इसके बाद है कि वर्षा की बूंद की गोलाकार आकृति का कारण है, तो ये जो है सरफेस टेंशन के कारण से होता है, जिसको कि पृष्ठ तनाव भी कहा जाता है। पृष्ठ तनाव के गुण के कारण किसी द्रव का स्वतंत्र पृष्ठ न्यूनतम क्षेत्रफल घेरने का प्रयास करता है। पृष्ठ तनाव का ऐसा ही मात्रक जो है न्यूटन पर मीटर होता है। तेल जल के ऊपर पर फैल जाता है क्योंकि तेल का जो जल तल तनाव जो है सरफेस टेंशन जो है वो पानी से कम होता है। इसके बाद है ताप बढ़ने के साथ द्रव की श्यानता यानी कि विस्कोसिटी क्या होती है, तो उसकी विस्कोसिटी जो है कम होती है। द्रव का वह गुण जिसके कारण से द्रव अपनी भिन्न भिन्न परतों में होने वाली सापेक्ष गति का विरोध करता है उसी को क्या बोला जाता है, श्यानता बोला जाता है। और यह भी याद रखिएगा कि शहद और ग्लिसरीन का जो विस्कोसिटी है वो सर्वाधिक होता है। ऑप्शन पर डिपेंड करेगा कि ऑप्शन में क्या है, अगर शहद है तो शहद पर टिक कर देना है और ग्लिसरीन जो है अगर ऑप्शन में बना हुआ है तो इसको टिक करना है, ठीक है। इसके बाद है कि बैरोमीटर पठन में अचानक गिरावट हो जाने से कौन सी एक मौसम दशा इंगित होती है, तो ये तूफानी मौसम को जो है इंगित करता है।
इसके बाद है कि शीतकाल में जब झील की ऊपरी सतह पर पानी बर्फ में बदल जाता है फिर भी जलीय जंतु जीवित रहते हैं, इसका मेन कारण क्या है? तो इसका मेन कारण है कि पानी का घनत्व चार डिग्री सेल्सियस से पर अधिक होता है, जिससे बर्फ की ऊपरी सतह के नीचे पानी बना रहता है, तो वो आसानी से जो है जीवित रहते हैं, ठीक है। इसके बाद है कि हवाई जहाज़ से यात्रा करते समय पेन से स्याही निकलने लगती है, इसका कारण क्या है? इसका मेन कारण है कि वायु दाब में कमी होने लगता है। नेक्स्ट है कि जल का अधिकतम घनत्व होता है। देखिए केल्विन में अगर पूछेगा तो दो सौ सतहत्तर केल्विन होगा, ठीक है। अगर डिग्री सेल्सियस में पूछेगा तो फोर होगा। उसी को यहाँ पर चेंज किया गया है कि K equal to C plus दो सौ तिहत्तर, सी जो है यहाँ पर सेल्सियस है तो चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, इसको जो है यहाँ पर चेंज कर लीजिए दो सौ सतहत्तर आएगा। नोट में लिखा हुआ है कि चार डिग्री सेल्सियस पर जल का आयतन जो है न्यूनतम होता है, लेकिन घनत्व जो है अधिकतम होता है। लोहे की कील पारे पर क्यों तैरती है जबकि वह पानी में डूब जाती है? तो इसका मेन कारण है कि लोहे का घनत्व जो है पानी से अधिक तथा पारे से कम होता है। मथने के पश्चात क्रीम का दूध से पृथक हो जाने का कारण क्या है? तो ये अपकेंद्रीय बल के कारण से होता है, ठीक है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। इसके बाद है बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण है क्या है इसका मेन कारण? तो उसका मेन कारण है उनका घनत्व, घनत्व कम होने के कारण से जो है वो जो है तैरने लगते हैं। इसके बाद कौन सा तत्व सबसे पहले कृत्रिम रूप से उत्पादित किया था? कृत्रिम रूप से यानी कि मानव के द्वारा बनाया गया सा कौन सा तत्व है? तो ये टेक्नीशियन। और टेक्नीशियन का परमाणु क्रमांक जो है एटॉमिक नंबर कितना होता है? तो 43 होता है। और कब ये खोजा गया था? तो 1937 में इसका निर्माण किया गया था। समुद्र में प्लावन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र के ऊपर होगा? तो वन बाई नाइन जो इसका भाग है वो समुद्र के ऊपर होगा, बाकी एट बाई नाइन जो पार्ट है वो धरा समुद्र के नीचे रहेगा। इसके बाद है कि एक रंगीन टेलीविज़न के तीन आधारभूत रंगों के मिश्रण से रंग बनते हैं, ये रंग कौन कौन से हैं? यानी कि मेन जो प्राथमिक जो कलर होता है वो कौन कौन सा होता है? तो ये लाल, हरा और नीला। ये कुछ ट्रिक बैठा लीजिए और उसे याद रखिए, मेन यही तीन जो है मूल रूप के रंग है, ठीक है। लहन कुछ करके याद रखिए, लहन, ठीक है। प्रकाश के तीन मूल या प्राकृतिक रंग होते हैं, पहला लाल, दूसरा हरा, तीसरा नीला। इसको मिलाने से द्वितीयक रंग जिसमें पीला और मैजेंटा आता है, यानी कि द्वितीय पूछेगा तो इसमें दो आते हैं, पीला और मैजेंटा। जब लाल, नीले और हरे प्रकाश का पुंज एक स्थान पर पड़ता है तो प्रकाश का रंग जो है सफ़ेद हो जाता है। इसके बाद है कि किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण से होता है जिसे वह, तो जिसे वह परिवर्तित करता है कोई भी वस्तु, वह उसी कलर का दिखता है। प्रकाश का परिवर्तित भाग ही वस्तुओं का रंग जो है निर्धारित करता है। मनुष्य की आंख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, कहाँ बनता है ये? तो दृष्टिपटल यानी कि रेटिना में बनता है। लेंस की शक्ति मापी जाती है, ये डायोप्टर में मापी जाती है। यदि किसी ऐनक के लेंस की पावर प्लस टू डायोप्टर हो तो इसके फोकस की दूरी होगी।
इसकी फोकस की दूरी 50 सेंटीमीटर होगी। इसका फॉर्मूला देख लीजिए, शक्ति यानी कि P is equal to one by F, ठीक है, यह एफ यहाँ पर फोकस है और ये हमेशा जो है मीटर में रहेगा, फोकस दूरी है ये हमेशा मीटर में रहेगा। यहाँ से जो है फार्मूला से आप निकाल सकते हैं। इसके बाद है मानव की सामान्य स्वस्थ आँख के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी मानी जाती है। <clears throat> ये दूरी जो है 25 सेंटीमीटर मानी जाती है। खोज बत्ती में दर्पण में जो प्रयुक्त होता है वह है नतोदर दर्पण होता है। इसी को जो है अवतल दर्पण भी बोला जाता है, कनकेव भी इसको मिरर बोला जाता है। और कहाँ कहाँ इसका यूज होता है, तो कारों की हेडलाइट में इसका यूज होता है, खोज बत्ती में यानी कि सर्च लाइट में इसका जो है यूज किया जाता है। इसके बाद है कि पढ़ने में काम आने वाले जो ग्लासेस किस प्रकार के लेंस से बनते हैं, तो ये उत्तल लेंस होते हैं, यानी कि कन्वेक्स लेंस ये होता है। मायोपिया निकट दृष्टि दोष को ठीक किया जाता है, ये अवतल लेंस से ठीक किया जाता है। निकट दृष्टि दोष में पीड़ित व्यक्ति निकट की वस्तु तो स्पष्ट देख पाता है, किंतु एक निश्चित दूरी से अधिक दूरी पर रखी वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है। इस दोष के निवारण के लिए व्यक्ति के चश्मे में अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद है कि दूरदृष्टि दोष निवारण के लिए काम में लेते हैं, तो ये दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। दूरदृष्टि दोष में निकट की वस्तुएं स्पष्ट नहीं दिखाई देती है, जबकि दूर की वस्तुएं स्पष्ट दिखाई देती है। इसके निवारण के लिए चश्मे में उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कि किसी व्यक्ति का पूरा प्रतिबिंब देखने के लिए समतल दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई होनी चाहिए, कितनी होनी चाहिए, तो व्यक्ति की ऊंचाई की आधा होने चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट, जल में वायु का बुलबुला किसकी भांति व्यवहार करता है, ये अवतल लेंस यानी कि अपसारी लेंस के भांति जो है व्यवहार करता है। कौन सा रंग इंद्रधनुष के मध्य में दिखाई देता है, तो हरा रंग। इसका फॉर्मूला याद रखिए, बैजानी हप्पी नाला। इंद्रधनुष में जो है दृश्य रंगों का क्रम इस प्रकार है, बैगनी, जामुनी, नीला, हरा, पीला, नारंगी और लाल। और इसमें देख लीजिए हरा जो है मिडिल में है। और क्रम से याद रखने के लिए बैजानी हप्पी, हप्पी नाला जो है याद रखिए, यहाँ से क्रम से एक एक वर्ड को तोड़ लीजिएगा तो सारे जो है कलर आपको प्राप्त हो जाएंगे। इसके बाद है कि प्रकाश वर्ण विक्षेपण यानी कि डिस्पर्सन ऑफ लाइट संभव है किसके द्वारा, तो प्रिज्म के द्वारा। जब दो समानांतर समतल दर्पणों के बीच कोई वस्तु रख दी जाती है तो बनने वाला प्रतिबिंबों की संख्या कितनी होती है, अनंत, यानी कि अनंत उस पर प्रतिबिंब बनते हैं। इसका मुख्य कारण यह है कि प्रत्येक प्रतिबिंब परिवर्तित होकर एक नया प्रतिबिंब बनाता है और इस तरह यह क्रम चलते रहता है। खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है, यह काल्पनिक और बड़ा होता है। दाढ़ी बनाने के लिए काम में लेते हैं किस तरह का दर्पण, तो अवतल दर्पण का यूज होता है। कार के पीछे आने वाले यातायात को देखने के लिए किस प्रकार के दर्पणों का प्रयोग किया जाता है, तो उत्तल दर्पण का किया जाता है। उत्तल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब आभासी, सीधा और वस्तु से छोटा बनता है। नेक्स्ट है कि समुद्र नीला प्रतीत होता है तो आकाश के परावर्तन तथा जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण से जो है आकाश का रंग जो है नीला प्रतीत होता है। इसके बाद है कि अंतरिक्ष यात्री को आकाश का रंग दिखाई देता है तो ये काला दिखाई देता है। सूर्यास्त तथा सूर्योदय के समय सूर्य के लाल रंग का प्रतीत होने का कारण क्या है? तो ये है प्रकाश का प्रकीर्णन, यानी कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण से जो है सूर्यास्त और सूर्योदय के समय जो है सूर्य का रंग जो है लाल प्रतीत होता है। नेक्स्ट है कि आकाश का नीला रंग किसके कारण से होता है? तो यह प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण से यह भी होता है, ठीक है, स्कैटरिंग ऑफ लाइट। इसके बाद है कि इसी को नोट में लिखा हुआ है कि आकाश नीला दिखाई पड़ता है क्योंकि नीले प्रकाश का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है, मेन कारण यह है रीजन में। ट्रैफिक सिग्नल में लाल प्रकाश प्रयुक्त होता है क्योंकि इसकी तरंगों की तरंग लंबाई जो है सर्वाधिक होती है। लाल रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक होता है जबकि बैंगनी रंग का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। चूँकि प्रकीर्णन तरंग दैर्ध्य के व्यत-, व्यतिक्रमानुपाती यानी कि, आ, जो है, आ, इसका जस्ट अपोजिट होता है, अतः लाल रंग जो है सबसे कम प्रकीर्णित होता है और यह दूर से सर्वाधिक स्पष्ट दिखाई देता है। यही कारण है कि मेन जो है गाड़ी में जो है इसका सिग्नल के रूप में यूज किया जाता है लाल रंग का। नेक्स्ट है कि हमें वास्तविक सूर्योदय से कुछ मिनट पूर्व ही सूर्य दिखाई देने का कारण क्या है? तो इसका मेन कारण है प्रकाश का अपवर्तन यानी कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। नेक्स्ट है कि प्रकाश का रंग निर्धारित होता है, किस किससे निर्धारित होता है? तो यह तरंग दैर्ध्य से यानी कि वेवलेंथ से निर्धारित होता है। प्रकाश के रंग का निर्धारण उसके तरंग दैर्ध्य से होता है। भिन्न भिन्न रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य भिन्न भिन्न होता है। लाल रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे अधिक और बैंगनी रंग के प्रकाश का तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। किसी तारे का रंग दर्शाता है, क्या दर्शाता है? तो उसके ताप को दर्शाता है कि कितना उसमें टेम्परेचर है, वही उसके कलर को डिसाइड करेगा। वातावरण में प्रकाश का विसरण किसकी वजह से होता है? तो ये धूल कण के कारण से होता है। सूर्य के प्रकाश विभिन्न रंगों का विसरण होता है। जब वह वायुमंडल से होकर गुजरता है तो मार्ग में आने वाली हवा के अणुओं तथा धूल कण तथा अन्य पदार्थों के सूक्ष्म कणों द्वारा इसका प्रकीर्णन हो जाता है। दृष्टिपटल रेटिना पर जो चित्र बनता है वो क्या होता है? तो वह वस्तु से छोटा होता है और उल्टा होता है। इसके बाद नोट में है कि रेटिना पर वस्तु का प्रतिबिंब जो है उल्टा, छोटा और काल्पनिक बनता है। नेक्स्ट, किसी वस्तु के त्रिविमीय यानी कि थ्री डी की बात हो रही है, प्रतिरूप को अंकित और पुनरावृत्ति करने की तकनीक का नाम क्या है? तो हेलोग्राफी जो है थ्री डी को जो है इंगित करता है। इसके बाद है कि कटा हुआ हीरा क्यों जगमगाता है? तो इसका मेन कारण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन यानी कि टोटल रिफ्लेक्शन जो होता है, पूर्ण आंतरिक परावर्तन, उसके कारण से जो है कटा हुआ हीरा जो है जगमगाता है। हीरे का अपवर्तनांक बहुत अधिक होता है। इसकी कटाई या तराशी इस प्रकार होती है कि कोई प्रकाश किरण यदि इसके अंदर चली जाए तो बाहर निकलने से उसका कई बार पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। मृग मरीचिका का कारण है तो इसका भी प्रकाश का पूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। देखिए कुछ ऐसे एग्जाम्पल है जैसे कि हीरा का काटे जाने पर और मृग मरीचिका, इसके बाद ऑप्टिकल फाइबर, ये तीनों जो हैं प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन पर ही काम करते हैं। इसके बाद आगे एक और भी आएगा कि मरीजों के पेट के अंदर का परीक्षण करते हुए डॉक्टरों द्वारा प्रयुक्त एंडोस्कोप किस सिद्धांत पर काम करता है, तो यह भी प्रकाश का सकल आंतरिक परावर्तन पर ही काम करता है। ठीक है, इसके बाद है कि प्रकाश ऊर्जा का ऑप्टिकल फाइबर में संचरण किस घटना के अनुप्रयोग द्वारा किया जाता है, तो यह पूर्ण आंतरिक परावर्तन के द्वारा यह भी किया जाता है, जैसा कि मैंने बताया। इसके बाद है साबुन के पतले झाग में चमकदार रंगों का बनना किस परिघटना का परिणाम है, तो ये बहुलित परावर्तन और व्यक्तिकरण, यानी कि व्यक्तिकरण का इंग्लिश जो होता है इंटरफेरेंस होता है, तो इसके कारण से जो है ये जो है चमकदार रंग का झाग बनता है। इसके बाद है कि जब प्रकाश का एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो निम्न में से कौन सा जो अपरिवर्तित रहता है, यानी कि उसमें कोई बदलाव नहीं होता, तो आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी में कोई बदलाव नहीं होता है, जबकि तरंग दैर्ध्य और उसका वेग जो है बदल जाता है। सूर्य के प्रकाश को धरती की सतह पर पहुंचने में लगने वाला समय जो है ये लगभग समय है eight point three metre minute, sorry eight point three minute. और एग्जैक्ट अगर आप देखिएगा तो टोटल जो टाइमिंग इसकी लगती है वो चार सौ निन्यानवे सेकेंड लगता है, और इसे को कन्वर्ट कीजिएगा तो 8.3 मिनट में आएगा। प्रकाश की गति किसके बीच से जाते हुए न्यूनतम होगी, तो ये कांच से जब होकर गुजरता है तो सबसे न्यूनतम होता है, क्योंकि कांच का अपवर्तनांक जो है सबसे ज़्यादा होता है। और नोट में यह भी याद रखिए कि निर्यात निर्वात में यानी कि वैक्यूम में प्रकाश का वेग जो है अधिकतम होता है। इसके बाद है कि प्रकाश का शून्यावकाश में वेग अनुमानतः होता है, कितना होता है, तो थ्री इंटू दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है। दृश्य प्रकाश का द्रव्यमान प्रसार होता है, ये 390 से 780 नैनोमीटर के बीच होता है। दृश्य प्रकाश विद्युत चुंबकीय विकिरण का वह भाग होता है जो मानवीय आंख द्वारा देखा जा सकता है। एक समान मानवीय आंख 390 एनएम से 750 एनएम तरंगदैर्ध्य के बीच के विद्युत चुंबकीय विकिरण को स्पष्ट रूप से देख सकती है। जब कोई जहाज नदी से सागर में घुसता है तो क्या होता है, तो उस दौरान वो कुछ ऊपर उठ जाता है। इसका मेन कारण है कि नदी के जल के घनत्व की अपेक्षा समुद्र के खारे पानी का घनत्व अधिक होता है, इसलिए समुद्र के जल में जहाज के प्रवेश करने पर अधिक प्लावन बल जो है लगने लगता है, जिससे जहाज जो है ऊपर उठ जाता है। नेक्स्ट है, समुद्र में नदी की अपेक्षा तैरना आसान होता है, क्यों? क्योंकि समुद्र का जो जल होता है वो नमकीन होता है। समुद्री जल का घनत्व अधिक होता है तथा उसमें उत्प्लावकता भी अधिक होती है।
इसलिए समुद्र के जल में तैरना आसान होता है। मेन उत्प्लावन बल की बात हो रही है, उस पर ही जो है डिपेंड करता है। इसके बाद जो है पानी के एक ग्लास में एक बर्फ़ का टुकड़ा तैर रहा है, जब बर्फ़ पिघलती है तो पानी के स्तर पर क्या प्रभाव होगा? तो पानी के स्तर में कोई बदलाव नहीं होता। मेन इसका कारण है कि आर्किमिडीज का जो सिद्धांत है वो बताता है कि वस्तु अपने भार के बराबर ही द्रव में स्थान घेरती है, अतः आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता है। नेक्स्ट है कि भाप से हाथ अधिक जलता है अपेक्षाकृत उबलते हुए जल से। ठीक है, आपने देखा होगा कि रोटी बनाते समय जो उसमें से भाप निकलती है उससे हाथ जो है तेज़ी से जलता है। इसका मेन कारण है कि भाप में गुप्त ऊष्मा होती है। नेक्स्ट, कितने डिग्री सेंटीग्रेड और फ़ारेनहाइट पर तापक्रम जो है समान रहता है? ये माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस पे जो है दोनों जो है बराबर हो जाता है। ये इसका फॉर्मूला है जो कि आपको याद रखना है। C by five is equal to F minus thirty two by nine, ये फॉर्मूला जो है याद रखिएगा। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप जो है होता है तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। इसी को जो है फ़ारेनहाइट में आप बदलिएगा तो नाइन्टी एट पॉइंट सिक्स जो है फ़ारेनहाइट होता है। नेक्स्ट है थर्मोस्टेट का प्रयोजन है क्या है? तो इसका मेन कारण काम जो है वो है तापमान को स्थिर रखना। रेफ्रिजरेटर में थर्मोस्टेट का कार्य जो है एक समान तापमान को बनाए रखना है। रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान जो है चार डिग्री सेल्सियस है। यदि हवा का तापमान बढ़ता है तो उसकी जलवाष्प ग्रहण करने की क्षमता पर क्या प्रभाव पड़ेगा? तो उसकी क्षमता जो है बढ़ेगी। वायुमंडलीय आर्द्रता एवं तापमान में प्रत्यक्ष संबंध है। वायु में किसी निश्चित समय पर जलवाष्प धारण करने की शक्ति उसके तापमान पर निर्भर करती है। हवा जितनी गर्म होगी उसमें नमी आर्द्रता धारण करने की शक्ति जो है उतनी ही बढ़ेगी। नेक्स्ट है कि तेज हवा वाली रात्रि में ओस नहीं बनता है, इसका मेन कारण क्या है? तो इसका मेन कारण है कि वाष्पीकरण की जो दर होती है वो तेज होती है। नेक्स्ट, जब पानी में नमक मिलाया जाता है तो निम्न परिवर्तन होता है, उस पर क्या असर होगा? तो क्वथनांक जो है यानी कि बॉइलिंग पॉइंट जो है वो बढ़ जाता है, ठीक है। लेकिन जो जमान बिंदु है यानी कि फ्रीजिंग पॉइंट जो है वो जो है कम हो जाता है, उसका घट जाता है। नेक्स्ट, गर्मियों में सफ़ेद कपड़े पहनना ज़्यादा आरामदेह होता है। इसका मेन कारण है कि वे अपने ऊपर पड़ने वाली सारी ऊष्मा को जो है परिवर्तित कर जाते हैं, इसलिए जो है गर्मी से राहत मिलती है। नेक्स्ट है कि मिट्टी के घड़े में किस क्रिया के कारण से जल ठंडा रहता है? ये वाष्पीकरण की क्रिया के कारण से ऐसा होता है। वायुमंडल हमारे ऊपर बहुत अधिक दबाव डालता है परंतु हम इसका अनुभव नहीं कर पाते हैं। इसका कारण है कि हमारा रक्त वायुमंडल के दबाव से कुछ अधिक दबाव डालता है। नेक्स्ट, प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पकता है। इसका मेन कारण यह है कि अधिक दाब पर पानी अधिक तापक्रम पर उबलने लगता है। नोट में लिखा हुआ कि प्रेशर कुकर में वायु दाब सामान्य कमरे के वायु दाब से लगभग दो गुना होता है, इसी कारण इसमें पानी लगभग 120 डिग्री सेल्सियस पर उबलता है, फलतः इसमें अधिक ऊष्मा होती है। यही कारण है कि प्रेशर कुकर में खाना जो है जल्दी पकता है। जब किसी बोतल में पानी भरा होता है और उसे जमने दिया जाता है तो बोतल टूट जाती है। इसका मेन कारण क्या है? क्योंकि पानी जमने पर फैलता है, फैलने के कारण से जो है वो बोतल जो है टूट जाता है। इसके बाद है कि साफ मेघ रहित रातों की तुलना में मेघाच्छन्न रातें अपेक्षाकृत गर्म होती है, क्योंकि बादल बादल ऐसा ए, क्या करते हैं जिसके कारण से गर्म हो जाती है, पृथ्वी से छोड़ी गई ऊष्मा को परिवर्तित करने लगते हैं। ठीक है, जो पृथ्वी से छोड़ी गई ऊष्मा उसको परिवर्तित कर देते हैं, लौटा देते हैं, इसके कारण से जो है गर्मी बढ़ जाती है। अनुदैर्ध्य तरंगे यानी कि लॉन्गिट्यूडनल वेव का एग्जाम्पल है, तो ये ध्वनि जो तरंग होती है, साउंड वेव जो होती है, वो अनुदैर्ध्य तरंग का एग्जाम्पल है। किसी माध्यम में यांत्रिक तरंग के संचरित होने पर यदि माध्यम खंड तरंग के संचरण की दिशा के समानांतर अगर कंपन करता है तो उस तरंग की अनुदैर्ध्य तरंग कहते हैं उसको। ठीक है, अनुदैर्ध्य तरंग जो होती है, ध्वनि जो होती है अनुदैर्ध्य तरंग होती है। कौन सी तरंगें शून्य में संचरण नहीं कर सकती है? तो ध्वनि जो है शून्य में संचरण नहीं कर सकती है, यानी कि वैक्यूम में संचरण नहीं कर सकती, इसके लिए माध्यम की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट है कि दीर्घ रेडियो तरंगें पृथ्वी की किस सतह से परावर्तित होती है? तो ये आयन मंडल से होती है। और आयन मंडल कितनी ऊंचाई पाया जाता है? तो 80 से 400 किलोमीटर की ऊंचाई के मध्य स्थित होता है। यहाँ की हवा जो है विद्युत आवेशित होती है। कॉस्मिक किरण होती है तो कॉस्मिक किरण आवेशित कण होती है। कॉस्मिक किरणें विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम का भाग नहीं है, ये उच्च ऊर्जा के आवेशित कण है जो अंतरिक्ष में लगभग प्रकाश की गति से गमन करते हैं। नेक्स्ट है, विद्युत चुंबकीय तरंगों का वेग होता है, तो ये इनका वेग जो होता है दस के पावर थ्री इंटू दस के पावर आठ मीटर पर सेकंड होता है। वे तरंगें जिन्हें संचरित होने के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है उन्हें विद्युत चुंबकीय तरंग कहते हैं। इनकी चाल निर-, निर्वात में प्रकाश के चाल के बराबर होती है, यानी कि थ्री इंटू दस के पावर एट मीटर पर सेकंड होती है। एक रडार जो शत्रु के वायुयान की उपस्थिति का पता लगाता है वो क्या प्रयोग करता है? तो वो रेडियो तरंग का प्रयोग करता है। और रडार क्या होता है? तो रडार एक ऐसी प्रणाली है जिसमें विद्युत चुंबकीय तरंगों, विशेषतः रेडियो तरंगों की सहायता से स्थिर एवं गतिमान दोनों प्रकार की वस्तुओं की रेंज, ऊंचाई, दिशा एवं गति का पता लगाया जा सकता है। नेक्स्ट, किस एक प्रकार की तरंगों का प्रयोग रात्रि दृष्टि उपकरण में किया जाता है? तो अवरक्त तरंगों का यानी कि इंफ्रारेड वेव्स का जो है यूज किया जाता है। अवरक्त तरंग विद्युत चुंबकीय तरंगों का एक प्रकार है। इनकी अनुदैर्ध्य दृश्य प्रकाश से अधिक होती है। इनका प्रयोग लक्ष्य ढूंढने, निरीक्षण, रात्रि दृष्टि आदि के लिए सैनिकों के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है कि दूरसंचार के लिए प्रयुक्त तरंगें कौन सी है? तो माइक्रोवेव यानी कि सूक्ष्म तरंगों का प्रयोग किया जाता है। आंतों के रोगों के निदान में निम्न किरणों का प्रयोग किया जाता है, तो किसका किया जाता है? तो एक्स किरण का किया जाता है। एक्स किरण एक प्रकार की विद्युत चुंबकीय विकिरण है। सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाने वाली कौन सी किरण है? तो वह भी एक्स किरण है। नेक्स्ट, ध्वनि तरंगों का सबसे तीव्र प्रगमन होता है तो ठोस में होता है, सबसे ज़्यादा ठोस में होता है, इसके बाद द्रव में, इसके बाद गैस में होता है, ठीक है। पूरा एक्सप्लेनेशन देख लीजिएगा। इसके बाद स्पष्ट रूप से प्रतिध्वनि सुनने के लिए परावर्तित सतह और सुनने वाले के मध्य कम से कम दूरी जो होनी चाहिए वो कितनी होनी चाहिए, 16.5 मीटर होनी चाहिए, लगभग 17 मीटर। ऑप्शन में 17 रहेगा, उसको टिक कर लीजिएगा। ध्वनि का वायु में वेग अनुमानतः होता है तो 330 मीटर पर सेकंड होता है। प्रस्रव वे ध्वनियाँ हैं जिनकी आवृत्ति होती है तो दो हज़ार, सॉरी, बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक वाली जो ध्वनि होती है उनको जो है अल्ट्रासोनिक यानी कि प्रस्रव जो है ध्वनि कहा जाता है। और उस ध्वनि के लिए प्रयुक्त होती है जिनकी आवृत्ति इतनी से अधिक होती, इतनी अधिक होती है कि वह मनुष्य के कानों को सुनाई नहीं देती है। साधारणतः मानव श्रवण शक्ति का परास जो है, रेंज जो है, वो 20 से लेकर 20,000 कंपन प्रति सेकंड तक होता है। इसलिए 20,000 से हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली ध्वनि जो है वो प्रस्रव कहलाती है, ठीक है। इसके बाद है कि एक के जैव पद्धति जिसमें प्रस्रव ध्वनि का उपयोग किया जाता है उसको क्या कहा जाता है, तो सोनोग्राफी कहा जाता है। नेक्स्ट, पराध्वनि जेट की उड़ान के कारण क्या है, तो ये ओजोन लेयर में बाधा जो है इसका मेन कारण है, ठीक है। यानी कहने का अर्थ है कि पराध्वनि जेट की उड़ान जो है अगर होती है तो उसका क्या असर होगा, तो वो ओजोन लेयर के परत में जो है वो बाधा डाल सकती है। इसके बाद है कि ध्वनि के स्रोत है और तीव्रता है डेसिबल में, ये मैच द फॉलोइंग में आपसे दिया जा सकता है। जो फुसफुसाहट होती है वो कितनी तीव्रता की होती है, तो 10 से 20 डेसिबल में होती है। साधारण बातचीत जो है 30 से 60 डेसिबल में होती है। यंत्र कारखाने ये 100 से 110 डेसिबल में होता है। और जेट विमान ये इंपॉर्टेंट है, ये 140 से लेकर 150 तक। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ के अनुसार एक नगर के लिए सुरक्षित ध्वनि प्रदूषण स्तर कितना है, ये 45 जो है डेसिबल है। तो ये याद रखिएगा कि मानक तय किया गया डब्ल्यू एच ओ के द्वारा, तो ये 45 डेसिबल किया गया। किस स्तर डेसिबल से अधिक की ध्वनि हानिकारक ध्वनि प्रदूषण कहलाती है, तो 80 डेसिबल से अधिक वाली जो है ये हानिकारक कहलाती है। निम्न में से किसकी तरंग लंबाई सबसे अधिक होती है, तो रेडियो तरंगों की होती है। और यह भी नोट में देख लीजिएगा कि विद्युत चुंबकीय स्पेक्ट्रम में शामिल विभिन्न विकिरणों का तरंग दैर्ध्य के संदर्भ में अवरोही क्रम जो है इस प्रकार है। रेडियो तरंग की सबसे ज़्यादा होती है और इसी तरह से ये क्रम जो है देख लीजिएगा, और सबसे कम जो है गामा किरण की हो जाएगी। इसके बाद है कि एक समान टीवी रिमोट कंट्रोल में उपयोग की जाने वाली तरंग कौन सी होती है, तो अवरक्त होती है, यानी कि इंफ्रारेड वेव्स होती है। इसके बाद है कि एक सौ वाट का बिजली बल्ब दस घंटे जलता है तो पाँच रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्च होगा। तो सौ वाट का बल्ब है, दस घंटा जल रहा है, तो इसको मल्टीप्लाई कर देना है जितना वाट है घंटे से, तो ये आ जाएगा एक हज़ार वाट घंटा। और एक हज़ार वाट घंटा को एक किलो वाट घंटा भी कहते हैं और इसी को एक यूनिट भी कहते हैं। और एक यूनिट जो है को आपको मल्टीप्लाई करना है पाँच से, क्योंकि पाँच रुपया पर यूनिट की दर है तो पाँच रुपये हो जाएगा। इसके बाद है कि डायनेमो एक युक्ति है जो परिवर्तित करती है, तो ये आंतरिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। अब विद्युत मोटर क्या करता है, तो विद्युत ऊर्जा को ही आंतरिक ऊर्जा में बदल देता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद फैराडे स्थिरांक है, ये सार्वभौमिक स्थिरांक है, यानी कि किसी परिस्थिति में ये बदलने वाला नहीं है, एक फिक्स होता है। और एक फैराडे का मान कितना होता है, तो यहाँ पर देख लीजिए छियानवे हज़ार पाँच सौ सी प्रति मोल। इसके बाद है आपका कौन सी धातु रोशनी के बल्बों में फिलामेंट के रूप में प्रयोग की जाती है, तो टंगस्टन की जाती है। विद्युत बल्ब में टंगस्टन धातु का तंतु यानी कि फिलामेंट लगा होता है। इसमें विद्युत धारा प्रवाहित किए जाने पर तंतु का जो ताप होता है वो 1500 डिग्री सेल्सियस से 2500 डिग्री सेल्सियस तक हो जाता है। इसके बाद है कि सर्वाधिक विद्युत चालकता वाला तत्व कौन सा है, तो चांदी है। चांदी में सर्वाधिक जो है विद्युत चालकता होती है। क्यों कि जिन पदार्थों की विद्युत प्रतिरोधकता अति निम्न होती है उन्हें सुचालक के रूप में जाना जाता है। चांदी विद्युत की सर्वोत्तम सुचालक है। सर्वाधिक विद्युत चालकता चांदी की होती है। इसके बाद तांबा, एल्युमिनियम, लोहा की विद्युत चालकता होती है। फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार की विशेषता होती है, तो इनकी विशेषता होती है उच्च प्रतिरोधक शक्ति और निम्न गलनांक। फ्यूज में प्रयुक्त होने वाले तार का गलनांक निम्न और प्रतिरोध उच्च होता है, ताकि वोल्टेज बढ़ने पर यह फ्यूज तार तुरंत गल जाए, जिससे कि विद्युत उपकरण नष्ट होने से बच जाए। फ्यूज का सिद्धांत जो है विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव है। इसके बाद है मानव शरीर शुष्क के विद्युत प्रतिरोध के परिमाण की कोटि क्या है, तो ये दस के पावर फोर ओम है। सामान्य ट्यूबलाइट में कौन सी गैस होती है, तो आर्गन के साथ साथ मरकरी वेपर का इसमें यूज किया जाता है। इसके बाद है कि फ्लो फ्लोरेसेंट ट्यूब यानी कि प्रतिदीप्त बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है, तो मरकरी और नियॉन भरी जाती है। इसके बाद है कि ट्रांसफार्मर का उपकरण किस उद्देश्य से होता है, यह प्रत्यावर्ती धारा विभव को ऊंचाई अथवा अपचाई करने के लिए होता है, यानी कि स्टेप अप और स्टेप डाउन करने के लिए होता है। नेक्स्ट, प्रत्यावर्ती धारा को दिष्ट धारा में प्रति परिवर्तित करने वाली युक्ति को क्या कहते हैं, तो ये रेक्टिफायर कहलाता है। रेक्टिफायर होता है एक वैद्युत युक्ति होती है, इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है जो परावर्ती धारा या अल्टरनेटिंग करंट यानी कि एसी को दिष्ट धारा यानी कि डायरेक्ट करंट में ये परिवर्तित करती है। अतिचालक का लक्षण है ये शून्य जो है पारगम्यता, इसका मेन है अतिचालक का लक्षण। विद्युत चुंबकत्व के संदर्भ में पारगम्यता किसी पदार्थ का वह गुण है जो उस पदार्थ में चुंबकीय क्षेत्र स्थापित किए जाने में उस पदार्थ द्वारा प्रदर्शित सहायता की मात्रा बताता है। इसे ग्रीक वर्ण म्यू से प्रदर्शित किया जाता है। पूर्ण परफेक्ट यानी कि अतिचालकता का पारगम्यता शून्य होती है। किसी अर्धचालक का प्रतिरोध गर्म करने पर क्या होता है, तो प्रतिरोध उसका घटने लगता है, घट जाता है। अर्धचालक ऐसे ठोस पदार्थ हैं जिनकी विद्युत प्रतिरोधकता चालकों से अधिक होती है परंतु कुचालकों से कम होती है। अर्धचालकों की प्रतिरोधकता सामान्य ताप पर दस के पावर माइनस टू तथा वन एम के मध्य होती है। अर्धचालक का प्रतिरोध ताप बढ़ने पर क्या होता है? कम हो जाता है। परम शून्य तापमान पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध हो जाता है, संपूर्ण हो जाता है, यानी कि अनंत हो जाता है। परम शून्य ताप यानी कि जीरो के पर अर्धचालक की चालकता शून्य हो जाती है और वे एक आदर्श अचालक की भांति व्यवहार करते हैं। इस पर अर्धचालकों में विद्युत प्रतिरोध अनंत हो जाता है। ट्रांजिस्टर बनाने के लिए सर्वाधिक प्रयुक्त पदार्थ कौन सा है? तो सिलिकॉन और जर्मेनियम। तड़ित चालकों को बनाने में किस प्रकार के छड़ों को वरीयता दी जाती है? तो तांबे का छड़। लोहे की तुलना में तांबा विद्युत का अधिक सुचालक और वायुमंडलीय परिस्थितियों में सरलता से ऑक्सीकृत नहीं होता है। इसके बाद हम सही से मिलान करने वाला मैच द फॉलोइंग है। मेसॉन की खोज किसने की थी? तो हिडेकी you, Yukawa ने की थी। इसके बाद पॉजिट्रॉन की खोज जो है सी डी एडरसन एवं यू एफ हेस ने किया था। सूर्य तथा तारों में ऊर्जा उत्पादन का सिद्धांत तो ये एच ए बेथे के द्वारा दिया गया था। पारा यूरेनियम और तत्वों का संश्लेषण जो है जी टी सिबोर के द्वारा खोजा गया था। इसके बाद है कि साइक्लोट्रॉन किसको त्वरित करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो ये प्रोटॉन को है जो त्वरित करने के लिए यूज किया जाता है। इसके बाद विद्युत चुंबकीय विकिरण में किसकी ऊर्जा अधिकतम होती है? तो गामा किरण की ऊर्जा जो है अधिकतम होती है। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कि सर्वाधिक जो है गामा की होती है, तो सबसे कम किसकी होती है? रेडियो तरंग की। ये पूरा जो है क्रम देख लीजिएगा। इसके बाद है कि सूर्य पर ऊर्जा का निर्माण होता है किस क्रिया विधि द्वारा होता है? तो नाभिकीय संलयन के द्वारा होता है। तारे अपनी ऊर्जा नाभिकीय संलयन तथा गुरुत्वीय संकुचन से प्राप्त करते हैं। तारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण है हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन। इसके बाद है कि एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या होता है? तो सौर सेल होता है। सौर सेल या प्रकाश वोल्टीय सेल जो होता है, फोटो वोल्टिक सेल जो होता है, एक विद्युतीय उपकरण है जो प्रकाश वोल्टीय प्रकाश द्वारा प्रकाश ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में बदल देता है। भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन कौन सा है? तो थोरियम है। थोरियम एक मुख्य स्रोत जो है मोनाजाइट है थोरियम का। थोरियम केरल, झारखंड, तमिलनाडु और मतलब ये राज्यों का दिया हुआ कि यहाँ पर जो है पाया जाता है। इसके बाद है कि परमाणु बम का सिद्धांत जो है आधारित होता है तो नाभिकीय विखंडन पर आधारित होता है और परमाणु बम का जो सिद्धांत है नाभिकीय विखंडन पर आधारित है, जबकि हाइड्रोजन बम का सिद्धांत जो है नाभिकीय संलयन पर आधारित है। ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है कि परमाणु बम का कार्यकारी सिद्धांत यूरेनियम का नाभिकीय विखंडन है और हाइड्रोजन बम का कार्यकारी सिद्धांत जो है क्या है? तो ये ड्यूटेरियम का नाभिकीय संलयन है ये, ठीक है। यानी कि हाइड्रोजन का जो समस्थानिक होता है ड्यूटेरियम, उसी का कह रहा है नाभिकीय संलयन है। हाइड्रोजन बम विकसित किया था तो एडवर्ड ये टेलर ने किया था। कब किया था ये? तो नवंबर उन्नीस सौ बावन में किया था। यूएसए किए थे ये, यूएसए के द्वारा किया गया था ये। प्रथम हाइड्रोजन बम का परीक्षण किया गया था प्रशांत महासागर के मार्शल द्वीप पर किया गया था। इसके बाद एक समृद्ध यूरेनियम यानी कि इनरिच यूरेनियम होता है। ये क्या होता है? तो प्राकृतिक यूरेनियम जिसमें रेडियोधर्मी यूरेनियम 235 आइसोटोप का घटक कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है। विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया होता है? तो ये यूरेनियम का होता है। और यूरेनियम में दो तरह का यूरेनियम होता है, यूरेनियम 235 और यूरेनियम 238। जो यूरेनियम 238 है ये जो है न्यूक्लियर रिएक्टर में इसका यूज होता है, ये इंपॉर्टेंट है। इसके बाद है कि रेडियोधर्मी पदार्थ उत्सर्जित करते हैं, तो ये अल्फा, बीटा और गामा तीनों कण जो है उत्सर्जित करते हैं। भारत का प्रथम परमाणु संयंत्र कौन सा है? तो तारापुर है। ये कब बनाया गया था? तो ये अठारह सौ उनहत्तर में इसका कार्य प्रारंभ हुआ था। इसके बाद है सूची वन को सूची टू से मिलाना है। परमाणु शक्ति केंद्र है और उसका औसत जो अवस्थिति राज्य है वो कहाँ पे है? कलपक्कम तमिलनाडु में है, नरोरा उत्तर प्रदेश में है, ककरापारा गुजरात में है, ट्राम्बे महाराष्ट्र में है, कैगा कर्नाटक में है। भारत में भारी जल बनाया जाता है तो ट्राम्बे में बनाया जाता है। भारी जल बोर्ड जो है मुंबई में है। इसके बाद है कि सही इसको मिल पहचान करें यहाँ पर, मतलब मैच द फ्लोइंग है कि Indira Gandhi centre for atomic research जो है कलपक्कम में है। ये कलपक्कम कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। Atomic minerals directorate for acceleration and research ये हैदराबाद में है। हरिश्चंद्र रिसर्च इंस्टीट्यूट ये प्रयागराज में है। Saha institute of technology physics ये कोलकाता में है। कलपक्कम के फास्ट ब्रिगेड ब्रीडर रिएक्टर में कौन सा शीतलक प्रयोग में लाया जाता है? तो द्रवित सोडियम लाया जाता है। एक नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल का कार्य क्या है? तो न्यूट्रॉन की गति को कम करता है ये, ये जो है नाभिकीय रिएक्टर में भारी जल न्यूट्रॉन की गति को कम करता है। इसके बाद है कि नाभिकीय रिएक्टर में किसे मंदक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ग्रेफाइट, भारी जल और सादा पानी, ये तीनों जो है मंदक के रूप में यूज किया जाता है। एक ब्रीडर रिएक्टर वह होता है जो विखंडन होने वाले पदार्थ को उससे अधिक उत्पन्न करता है जितना कि वो जलाता है। इसके बाद एक पोखरण नाभिकीय परीक्षण उन्नीस सौ चौहत्तर का आधिकारिक कोड क्या था? ये स्माइलिंग बुद्धा था। और पोखरण जो टू था वो कब हुआ था? मई उन्नीस सौ अंठावन अंठानवे में हुआ था। इसी को जो ऑपरेशन शक्ति नाम दिया गया था। तो फ्रेंड्स ये पूरा मैंने फिजिक्स का डिस्कशन करा है एमसीक्यू के रूप में। बताइएगा फ्रेंड्स कैसा लगा आपको। और इसके बाद आप प्रीवियस ईयर जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर आप सॉल्व कीजिएगा, आप देखिएगा कि मैक्सिमम क्वेश्चन जो है लगभग 80 से 90 परसेंट क्वेश्चन जो है आपको यहाँ से मिल जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम लोग अपने नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।